के जिसे नहर कोठी भी बोलते हैं, यहाँ पर कुछ किसानों के कुछ ग्रीवेंसेज हैं। इनका कहना है कि जो एग्रीकल्चर लैंड कॉलोनियों में बट गई है, जहाँ यानी कि फैक्ट्रियाँ लग गई हैं, कॉलोनियाँ बस गई हैं, प्लॉटिंग हो गई है, मसलन यानी कि इनका मेन है कि भी कटले वाला बाग वाला बाग का भी पानी लगता है, कथित आरोप है इनका। और साथ में एक अंबेडकर चौक है और, और भाटिया कॉलोनी, इन सब कॉलोनियों का कथित आरोप लगा रहे हैं कि इनका पीछे से पानी लगता आ रहा है एग्रीकल्चर का, लेकिन यहाँ अब पूरी की पूरी बस्तियाँ बन गई हैं और इनका पानी का वार का यानी कि वो भी फैसला हो चुका है, लेकिन वाराबंदी का, लेकिन वो फैसला लागू नहीं किया जा रहा। ये पानी कहाँ जाता है, कौन किसके यहाँ लगता है, जबकि यहाँ तो कॉलोनी है, एग्रीकल्चर लैंड नहीं है, इन लोगों का कहना। आइए इन्हीं से जानते हैं कि फिर करते हैं एक्सियन एस के माथुर से बात, पहले इनकी ग्रीवेंसेस सुनते हैं। समस्या आपकी,
समस्या हमारी ये है जी जो मतलब एग्रीकल्चर मेरा नाम विनोद है जी।
नाम बताएं। हाँ।
भाटिया कॉलोनी का रहने वाला हूँ मैं भी यहाँ मतलब खेती करता हूँ इस मोगा नंबर पे।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो एक तो भाटिया कॉलोनी का पानी जी एक अंबेडकर नगर का पानी जी और एक कटले वाले बाग का पानी जी और काफ़ी मतलब इन कमांड एरिया है जहाँ इंडस्ट्रियाँ भी लगी हुई हैं वो सारा पानी कुछ लोग हाँ कॉलोनियाँ बसी हुई हैं जी सारी की सारी कॉलोनियाँ बसी हुई हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। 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 क्या कॉलोनी भी बस गई वहाँ? हाँ।
मौके पर अगर आप देखना चाहो तो वो भी हम आपको दिखा देंगे। बार बार प्रशासन का आगे इस बात की गुहार करी गुहार करने के बाद हमारा फैसला आ गया वाराबंदी का।
हाँ। हाँ।
लेकिन कुछ चंद लोगों की वजह से इन प्रशासन के लोगों के मिली भगत की वजह से उन लोगों ने मतलब वाराबंदी चालू नहीं होने दी है।
हाँ।
ये कुछ चंद लोग ये हम मैं नाम तो नहीं ले पाऊंगा किसी का भी दो चार ऐसे बड़े लोग हैं जिनका राजनीतिक दबाव लगाओ प्रशासन के ऊपर या प्रशासन की मिली भगत लगाओ जो कि irrigation का जो ये डिपार्टमेंट है ना यहाँ महकमा इसका भी पाँच घंटे पानी है बुधवार का सुबह छः से सवा ग्यारह तक का जी।
हाँ हाँ। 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 हाँ हाँ।
वो भी कुछ लोग लगा रहे हैं उस चीज़ को लेकिन वाराबंदी को सुचारू रूप से चालू नहीं होने दे रहे हैं सर वो।
हाँ। वाराबंदी को सुचारू रूप से नहीं चालू होने दे रहे, यानी कि जहां कॉलोनी के अंदर जो कॉलोनी कट गई है उनका पानी कटना चाहिए।
हाँ जी हाँ जी हमारा फैसला हुआ हम हाँ उनका पानी कटना चाहिए वो पानी मैं पानी कट नहीं चुका जी उनका पानी है। लेकिन महकमे की वजह से वो जो बड़े जमींदार जो जो चंद लोग है ना राजनीतिक दबाव लगाओ प्रशासन ने मिली भगत लगाओ या प्रशासन का कोई मतलब अपना निजी स्वार्थ है उनके पीछे उनको किस चीज़ का फ़ायदा होता होगा इसलिए वो उन चार पांच लोगों को चंद लोगों को पानी इस चीज़ लगवा रहे हैं और छोटे जमींदार हमारे वर्गे आवाज़ उठाते हैं लेकिन हमारी आवाज़ कोई सुन नहीं पा रहा है। अब हमने एक्शन को एक्शन विजिलेंस को चीफ को और डीसी को हमने ये मतलब ये मोगा नंबर जो है ना जी मोगा नंबर है जी हमारा
हाँ हाँ हाँ। दिखाइए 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 ये ये इसके लिए ये दिखाओ इनको, दिखाओ कैमरा वाले ये
ये हमारा मोगा नंबर है जी एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ पंद्रह पेटवार डिस्ट्रीब्यूटर राइट का जी।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
हमने एक चीफ के लिखा है एक ए, अपना एक्शन विजिलेंस लिखा है एक डीसी को लिखा है जी और एक मतलब irrigation अपना सी केनल राष्ट्र के एक्शन साहब को लिखा है।
हाँ हाँ। हाँ।
तो हमारे को ये हम ये चाहते हैं कि हमारी जल्दी से जल्दी है ना कि वाराबंदी सुचारू रूप से लागू हो और सबको समान बंटवारे से जिसकी जितनी ज़मीन है उस हिसाब से सभी किसानों को छोटे किसानों को भी है ना अपना पानी लगना चाहिए जी।
आज आप एक्शन साहब को मेमोरेंडम देने आए हैं उनको, यानी यानी
हाँ जी हाँ जी हाँ जी एक्शन साहब को बिल्कुल सर।
किसान यूनियन किसान यूनियन इनकलाब इनकलाब किसान यूनियन जिंदाबाद।
जिंदाबाद। जिंदाबाद। जिंदाबाद। जिंदाबाद।
किसान यूनियन।
ये थे किसान यानी कि जिनका कहना है कि कुछ कॉलोनियां कट गई हैं एग्रीकल्चर लैंड पर, जिन्होंने कटले वाला बाग और कुछ ये बोगाराम कॉलोनी, अंबेडकर और इवन यानी कि नहर कोठी का भी इन्होंने नाम लिया है, कथित आरोप लगाया है कि इनके पानी जो है बंटवारा होना चाहिए, वारबंदी का जो है, वाराबंदी का जो नियम है उसके अनुसार ये लागू नहीं हो रहा है और चंद यानी कि रसूखदार लोगों के यानी कि ज़मीन पर यह पानी जा रहा है और हम छोटे किसान पानी से बगैर यानी कि सिंचाई के हमारे खेत सूखे जा रहे हैं। इसी बीच हमने जब एक्सियन एस के माथुर से बात करना चाहा तो वो ऑफिस में अवेलेबल नहीं हुए, उन दूरभाष से हमारी बात हुई। उनका कहना है कि यह मेरे संज्ञान में नहीं था अभी तक मामला, अब संज्ञान में आया है। संबंधित पटवारी और हमारे पास कुछ यानी कि ये कर्मचारियों की संख्या भी कम है, संबंधित या अगर कोई भी यानी कर्मचारी अगर इसमें दोषी पाया गया उसकी अकाउंटेबिलिटी बनती है और मैं वारबंदी बराबर करवा दूंगा, इनका केस यानी कि लेकर जैसे भी जो होगा वो मैं करवा दूंगा, ऐसा एस के माथुर एक्सियन का कहना है, जिनकी दूरभाष से हमारी बात हुई है। लेकिन इनका कहना है कि कई दिनों से हमारा ये मामला लंबित है, हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही। हमने विजिलेंस डिपार्टमेंट को और एग्रीकल्चर irrigation department के अन्य अधिकारियों को भी ये पत्र डाला है, तो देखते हैं कि आगे क्या होता है।